इसी को बोलने के लिए, इसी को बोलने का दूसरा तरीका ये भी है कि इफ, मतलब इसको बोलने का नहीं, इसी के बेसिस पे हम ये भी बोल सकते हैं। मान लिया एफ एक्स को इंटीग्रेट करके जी एक्स प्लस सी आ रहा है, देन कोई एक स्टैंडर्ड फॉर्मूला है उसमें हमें बताया कि अगर एफ एक्स को इंटीग्रेट करेंगे तो आंसर जी एक्स आ जाएगा। अब हमें क्या दिया कि एफ एक्स की बजाय f of a x plus b दे दिया डी एक्स, मतलब जो भी हमारे लेफ्ट हैंड साइड पे डी एक्स को छोड़ के और integral साइन के बीच में जो फंक्शन होता है उसको इंटीग्रेट करें, मतलब इस वाले केस में इसको इंटीग्रेट करें। तो जिस फंक्शन को हम इंटीग्रेट कर रहे हैं उसमें जहां जहां पे भी एक्स आ रहा है, अगर उन सब जगह पे एक्स की जगह बजाय ए एक्स प्लस बी आ जाए, मतलब एक लीनियर फंक्शन आ जाए, तो फिर इसका integration भी हम सेम फॉर्मूले से ही कर सकते हैं। जैसे अगर इसका जी एक्स आ गया, यहाँ पे एक्स था, यहाँ पे एक्स था, तो ये g x, g of a x plus b आ गया। बस हमें करना क्या पड़ेगा कि पूरे आंसर को ए से डिवाइड करना पड़ेगा। ठीक है, पूरे आंसर को ए से क्यों डिवाइड करना पड़ेगा, इसके लिए हम ऐसे देख सकते हैं कि मान लिया हमने ऐसे लिखा बी डी एक्स, ठीक है, this is equals to integral of f of a x plus b, और डी एक्स को मान लिया मैंने लिख दिया d a x plus b, ये ठीक है। अब शायद ये पता होगा डिफ्रेंशिएशन से कि अगर हमारे पास कुछ भी मान लिया डी ऑफ एच एक्स लिखा है, डिफरेंशियल एलिमेंट एच एक्स का लिखा है, तो अब व्हाट आई कैन डू कि जो अंदर एच एक्स लिखा है उसको डिफ्रेंशिएट करके लिखो एच डैश एक्स इंटू साथ में डी एक्स लिख दिया। मगर मान लिया मेरे पास d e raise to power t लिखा है, d e raise to power t का मतलब क्या है, e raise to power t variable का डिफरेंशियल एलिमेंट। तो इसको मैं कैसे लिख सकता हूँ, अंदर जो e raise to power t है उसको डिफ्रेंशिएट कर दिया, e raise to power t आ जाएगा, और एक साथ में डी टी लिख दिया, जो भी यहाँ पे वेरिएबल है ना टी, उसका डिफरेंशियल एलिमेंट साथ में लिख दिया। तो मान लिया मेरे को साइन इनवर्स वाई इसका डिफरेंशियल एलिमेंट दिया है, तो मैंने साइन इनवर्स वाई को डिफ्रेंशिएट किया, ये आ जाएगा, और साथ में एक डी वाई लिख दिया। ठीक है, तो इस लाइन पे अगर मेरे पास ऐसे लिखा है d a x plus b, जो भी हमने इस integral में लिखा है, तो इसके लिए क्या करेंगे, जो अंदर वाला फंक्शन है उसको डिफ्रेंशिएट कर दिया, a x plus b nothing but x का फंक्शन, तो अगर इसको डिफ्रेंशिएट करोगे ए एक्स प्लस बी को तो ए आएगा और साथ में एक डी एक्स लिख दिया, उसका नाम क्या है, d a x plus b and a d x बराबर है।
अब इस पे आ जाओ। ओरिजिनली तो ऐसे लिखा था integral of f of a x plus b d x, इसको हमने ऐसे लिखा integral f of a x plus b d this. तो अगर मैं इस डी को वापस सिंप्लीफाई करूं तो यहाँ से तो आ जाएगा ए डी एक्स, ए कांस्टेंट है, तो इसमें तो ए फालतू आ गया, तो ये और ये डायरेक्टली तो बराबर है नहीं, क्योंकि दूसरे सेकंड वाले में नीचे वाले में ए ज़्यादा है, तो उस ए को हटाने के लिए हमने क्या किया, क्या किया वन अपॉन ए लिख दिया। अब क्या होगा कि अगर मैं इस वाले टर्म को सिंप्लीफाई करूं तो जो ए डी एक्स आए, ए डी एक्स आएगा उसमें जो ए आएगा वो इससे कैंसिल हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा तो वापस ये ऊपर वाला एक्सप्रेशन बन गया। कहने का मतलब ये है कि इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ। ऐसे लिखने से क्या हो गया कि अब जो अभी हमने ए पॉइंट बोला था, क्या बोला था कि अगर एफ एक्स का integration में जी एक्स आ रहा है, एफ एक्स डी एक्स का integral अगर जी एक्स है तो एफ टी डी टी का integral जी टी हो जाएगा, अगर ये दोनों टी सेम है तो। सही है। तो यहाँ पे भी अब कुछ हम ऐसे ही बोल रहे हैं इस जगह पे कि जो एफ एक्स डी एक्स है उसका integral जी एक्स है, तो इन दोनों जगह पे, इन दोनों एक्स की जगह पे अगर मैंने ये ए एक्स प्लस बी लिख दिया यहाँ पे भी और यहाँ पे भी, then I can apply same formula. One upon a तो पहले से बाहर लिखा है, then I can apply same formula that is g of, बस नया argument लिया। अगर ए एक्स प्लस बी को मैं टी बोलूँ तो this is nothing but f t d t. तो अगर एफ एक्स डी एक्स ये जी एक्स प्लस सी है तो फिर यहाँ पे f t d t g t हो गया, जी टी प्लस सी हो गया, और ये जो वन अपॉन ए बाहर लिखा था वो ऐसे लिखा रह गया। ठीक है, थोड़ा सा कंफ्यूजिंग हुआ शायद है जो पहली बार पढ़ रहे हैं। क्या बोला हमने, हमने इफेक्टिवली ये बोला कि एक फंक्शन है, इसका integral हमें पता है, उस फंक्शन में अगर मैं x की जगह पे एक लीनियर एक्सप्रेशन रख दूं, केवल लीनियर एक्सप्रेशन इज अलाउड और कुछ भी अलाउड नहीं, सही है। मान लिया मैंने थ्री एक्स प्लस फोर रख दिया, थ्री एक्स प्लस फोर एक लीनियर फंक्शन है, हर जगह पे जहां जहां एक्स आ रहा है सब जगह पे मैंने थ्री एक्स प्लस फोर रख दिया, तो जो integration वाला फॉर्मूला मेरे को पता है I can apply same formula, बस आंसर में हर जगह मेरे को एक्स की जगह थ्री एक्स प्लस फोर लिखना पड़ेगा, और जब पूरा आंसर आ जाए उसको तीन से डिवाइड और कर दिया। ठीक है, क्या मतलब है इसका, ये कि हमें पता है कि ई एक्स डी एक्स जो है इसका integration e x plus c होता है। ठीक है, अब मैं ई एक्स अगर लिख दूं, मान लिया four x minus seven into यहाँ पे डी एक्स ही लिखा रहने दिया, तो इससे क्या हो गया कि इस एक्स की जगह पे ये फंक्शन था जिसको हमें इंटीग्रेट करना है, उसकी जगह हमने ये फंक्शन लिख दिया जिसमें x की जगह पे एक लीनियर फंक्शन लिखा है फोर एक्स माइनस सेवन। ठीक है, बाकी सब वैसे ही है। तो इसने क्या बताया कि अगर लीनियर है, केवल लीनियर और कुछ नहीं, क्वाड्रेटिक नहीं चलेगा, साइन वाइन नहीं चलेगा, कुछ नहीं चलेगा, केवल लीनियर। लीनियर का मतलब ए एक्स प्लस बी, तो भी यही वाला फॉर्मूला लग जाएगा। मतलब ई रेस्ट पावर एक्स का integration e raise to power x था तो यहाँ पे भी ई रेस्ट पावर समथिंग आ जाएगा। समथिंग मतलब नया वेरिएबल तो नया नया argument क्या है? फोर एक्स माइनस सेवन तो ये भी फोर एक्स माइनस सेवन ही आ जाएगा। बस मेरे को करना क्या पड़ेगा कि जो एक्स का कोफिशिएंट है फोर उससे डिवाइड करना पड़ेगा पूरे आंसर को। पूरे आंसर को मतलब वन बाई फोर सी को डिवाइड करो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। वो तो आर्बिट्रेरी कांस्टेंट है। तो जो सी बाई फोर आया उसको वापस सी बोल दिया। ठीक है, अब ये समझने वाली चीज़ है कि अगर मान लिया ये e three x square plus two d x ऐसे लिखा होता तो इसके integral को I can not write down ऐसे। ऐसे नहीं लिख सकते। क्यों नहीं लिख सकते? क्योंकि ये लीनियर नहीं है। जो इसके करस्पॉन्डिंग जो हमें स्टैंडर्ड फॉर्मूला ये पता है, उसमें x की जगह पे यहाँ लीनियर नहीं आया। सेकंड वाले एग्जांपल पे तो लीनियर था तो इसलिए लग गया। लीनियर मतलब ए एक्स प्लस बी तो ये तो क्वाड्रेटिक आ गया। क्वाड्रेटिक आ गया तो नहीं कर सकते। ऐसे अगर मान लिया e raise to power sine x d x आ जाए ऐसे तो इसका आंसर भी मैं ऐसे नहीं लिख सकता e raise to power sine x plus c गलत है। क्यों? क्योंकि साइन एक्स लीनियर थोड़ा है। ठीक है, एक तो ये चीज़ समझ में आनी चाहिए। फिर एक चीज़ ये भी समझ में आनी चाहिए कि मान लिया अगर ऐसे लिखा होता, से सेवन एक्स माइनस नाइन और डी एक्स की बजाय d seven x minus nine लिखा होता तो जो अभी हमने दो पॉइंट पढ़ाए ना, ए पॉइंट में तो हमने क्या बोला कि एफ एक्स डी एक्स का integral जी एक्स है तो एफ टी डी टी का integral भी जी टी हो जाएगा। ये तो ए पॉइंट था। बी पॉइंट में अभी क्या पढ़ा रहे हैं कि अगर f x integral f x d x का integral जी एक्स है तो f of a x plus b का integration एक्स के रिस्पेक्ट में, जैसे यहाँ पे जो अभी हमने लिखा है ना, उसमें हमने ये तो लीनियर चेंज कर दिया, बट ये चेंज नहीं किया, ये तो सेम ही एक्स है, सेम ही एक्स है, तभी इतनी चीज बोलने की जरूरत पड़ी। अब इस एग्जाम्पल में क्या अंतर है कि ये भी चेंज हो गया, ये भी चेंज हो गया। अगर ये दोनों चेंज हो गया तो ये तो F T D T type चीज हो गई, ये F T D T type चीज नहीं हुई, बट यहाँ पे ये F T D T type चीज हो गई। तो F T D T type चीज हो गई तो, तो फिर सीधा सीधा वही फॉर्मूला लगेगा, कोई दिक्कत ही नहीं, बस आंसर जी टी लिखना है। जी टी मतलब e raise to power seven x minus nine plus c, बस यही आंसर है। ठीक है, अगर समझने में दिक्कत है तो let me take one more example. तुम इसको ऐसे देखो कि मान लिया कॉस एक्स का integration है डी एक्स, कितना होता है, साइन एक्स प्लस सी होता है। ठीक है, अब इसके बेसिस पे मान लिया मेरे को ये क्वेश्चन दिए गए, cos five x plus seven d x, इसको इंटीग्रेट करना है, cos three x square minus four d x, इसको इंटीग्रेट करना है, integral cos से seven x minus five d seven x minus five, फिर integral cos of cos x d x, ये ठीक है। और एक और लिख लिया, मान लिया कॉस एक्स, यहाँ पे d three x plus four, मान लिया मेरे को ये क्वेश्चंस दिए जाएँ। आप देखो cos x d x sine x है, पहले में क्या अंतर है? पहले में बी पार्ट लगेगा, जो भी हमने ऊपर दो पॉइंट लिखा है उसमें बी पार्ट लगेगा, क्योंकि ये x तो लीनियर से चेंज हो गया बट ये चेंज नहीं हुआ, ये तो डी एक्स ही रहा। तो अगर ऐसा होता है तो हम क्या बोलते हैं कि जो नया argument है, जैसे इसमें नया argument क्या है फाइव एक्स प्लस सेवन, उसी को लेके नया आंसर लिख दो, बस जो x के साथ नंबर लिखा हुआ है, जैसे इस वाले केस में x के साथ क्या नंबर लिखा हुआ है फाइव, उससे डिवाइड करना पड़ेगा, तो one by five same answer sine, बस x की जगह जैसे यहाँ जो x लिखा है उसकी जगह नया argument लिखना पड़ेगा which is five x plus seven, तो five x plus seven plus c, ठीक है।